देखो ऐसे आओ धीरे धीरे करके आप vajrasana आराम से लगा सकते हो। अपने दोनों हाथों का सपोर्ट ले लो और पैरों को मोड़ते हुए अपने पैर के पंजों को पीछे से ऐसे मिला करके और धीरे धीरे करके ऐसे बैठ जाएंगे। दोस्तों आपके सामने ये जो लगा हुआ ना, इसी को वज्रासन बोला जाता है। आज की इस वीडियो के अंदर आप मुझे ना तीस से लेकर के एक मिनट दे दो, एक मिनट के अंदर मैं आपको वज्रासन अच्छे से सिखा दूंगा। स्टार्टिंग कहाँ से करनी है इसके दो तरीके मैं आपको बताऊंगा। एक तरीका तो मैंने आपको करके दिखाया है, दूसरा तरीका होता है ये वज्रासन करने का। नहीं, इस वाले पैर को ऐसे लेकर के धीरे धीरे करके पीछे की तरफ चले जाएंगे और इस वाले पैर को इधर की तरफ लेकर के चले जाएंगे। अब ये इसका दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ। पहला तरीका मैंने आपके सामने शेयर किया है। ये वज्रासन हमारा लग गया। वज्रासन तो आप लगा लोगे, बहुत आसानी से लगा लोगे। वज्रासन नहीं लगा पाते हो तो मैं आज की इस वीडियो में वज्रासन की कुछ एक्सरसाइजेज है, अगर आप उनको कर लोगे तो लग जाएगा। ठीक है, हमारा वज्रासन लग गया। जब आपका वज्रासन लग जाएगा ना तो आपकी जो पैरों की स्थिति पीछे से क्या रहेगी, हमारे अंगूठों के ऊपर अंगूठा रहेगा और बैक हमारी स्ट्रेट रहेगी। सामने की तरफ हम दृष्टि जमा लेंगे, शरीर को ढीला छोड़ करके माइंड को नाभि चक्कर के ऊपर हम केंद्रित कर सकते हैं ऐसे करके। ऐसे अगर आप नहीं लगा पा रहे हो तो क्या करना है, आपको इस वाले पैर को यहाँ रख लेना है और ऐसे भी आप बैठ जाओगे। ऐसे अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो ये वाला तरीका भी आप यूज कर सकते हो, अपने पैरों को बाहर की तरफ खोल करके। ऐसे नहीं लगा पा रहे हो तो फिर क्या करना, अपने दोनों पैरों को ऐसे बाहर की तरफ खोल करके वज्रासन लगा सकते हो। इस प्रकार से हम वज्रासन लगा सकते हैं। और फिर भी अगर आपका वज्रासन नहीं लगता तो मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेज बता देता हूँ जो हमारे पैर को ढीला करेंगे। देखो पैरों का ढीला और हल्का होना बहुत ज्यादा जरूरी है वज्रासन करने के लिए। कि हमारे अगर पैरों में दर्द होगा तो क्या हम वज्रासन कर पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। दोनों पैरों को ऐसे लाना है, फिर अपने पैरों को ना ऐसे गोल गोल करके घुमाना है कि आपके पैर के पंजे, एडी, टखने, जॉइंट्स आदि ना ओपन हो जाए, इस प्रकार से करना है। और फिर करना क्या है, वाले पैर को उठा करके ये वाली एक्सरसाइज आप कर लोगे दोनों पैरों, पांच पांच दस दस बार आप इधर से घुमा लो, पांच पांच दस दस बार आप इधर से घुमा लो। इस वाले पैर को यहाँ रख करके ऊपर की तरफ ऐसे लेकर के चले जाओ ऐसे। फिर दूसरे वाले पैर को रखो और इसको करो और ऊपर की तरफ ऐसे लेकर के चले जाओ। इससे क्या होगा कि हमारे जो पैर है ना वो खुल जाएंगे। और वज्रासन लगाने में मान लीजिए कई बार क्या होता है, लोगों को ना दर्द होता है, हम कराते हैं ना, हमको पता है, वो कहते हैं कि वज्रासन में बैठ ही नहीं पाते, में बाहर बढ़ जाता है। लेकिन इस प्रकार से अगर आप वज्रासन करोगे तो वज्रासन आपका लग जाएगा। दोस्तों हम चर्चा करेंगे वज्रासन के लाभों के बारे में। आपने वज्रासन अच्छे से लगा लिया तो सबसे बड़ा इसका जो लाभ ये होता है कि भोजन का पाचन इससे बहुत अच्छा होता है। पांच से लेकर के दस मिनट अगर आप वज्रासन लगा लेते हो, आपकी जठराग्नि में वृद्धि हो जाती है। जठराग्नि में जब वृद्धि होती है तो हमारे शरीर के अंदर जितनी भी बीमारियां हैं उनको ये जठराग्नि खा जाती है। सबसे बड़ा लाभ होता है। अगर आपको डायबिटीज नाम की समस्या है, पंद्रह बीस पच्चीस मिनट तक वज्रासन में बैठते तो उसमें लाभ होता है। और हमारे शरीर का अगर भार बढ़ा हुआ है ना तो वज्रासन आप करोगे भार भी इससे कम होता है, मन शांत होता है, शरीर के अंदर स्टेबिलिटी क्रिएट हो जाती है। महिलाओं से जुड़ी हुई समस्याओं के लिए जैसे मासिक धर्म की समस्या है, वो वज्रासन में कुछ देर तक बैठ जाती है तो उनको भी लाभ हो जाएगा। ऐसा नहीं कि उनको अलग से लाभ होगा आपको अलग से लाभ होगा। ये योग तो सबके लिए होता है तो लाभ तो सबको होगा। इसका अगला लाभ ये भी है कि जब भी हम वज्रासन करते तो हमारी जो बैक है ना वो बिल्कुल ही स्ट्रेट रहती है और जब हमारी बैक स्ट्रेट रहेगी, आप ध्यान में बैठोगे तो ध्यान भी आपका लग जाएगा। करने में भी बहुत बढ़िया सहयोग देता है। बैक से रिलेटेड समस्याओं में, बैक के नीचे जिनको दर्द रहता है उनके लिए भी बहुत अच्छा है। आसन को करने के बाद मंडूकासन किया जाता है। वज्रासन नहीं करोगे तो मंडूकासन नहीं कर पाओगे, क्योंकि मंडूकासन मेन आसन होता है जो हमारी डायबिटीज में लाभ करता है। वज्रासन उसमें हेल्प हमारे लिए कर देता है। दोस्तों मैंने आपको छोटे छोटे कुछ लाभ बताए, मैं सावधानियां बताता हूँ। जब भी आप वज्रासन करते हो तो आपको ये चीज ध्यान रखनी कि आपके जो पैर है ना उनका ऑपरेशन नहीं हुआ हो और आपके पंजों के अंदर दर्द ना हो। अगर दर्द है तो आप वज्रासन नहीं कर पाओगे। जब आप वज्रासन लगा लेते हो, अगर आपके पैर दुख रहे हैं तो आपको तुरंत वज्रासन को उतारना है, जोर जबरदस्ती वज्रासन में नहीं करनी, नहीं तो आपकी एडी के और टखनों के पास खिंचाव पड़ेगा और वहां पर दर्द उत्पन्न हो जाएगा। समस्या होती है वेरिकोज वेन की, जिसके अंदर ना मोटी मोटी नशे हो जाती है। अगर आपको वेरिकोज वेन की समस्या है तो भी आपको वज्रासन अवॉइड करना है। ये दो तीन बातें हैं, आप इसमें ध्यान रख लेना, सब वज्रासन कर सकते हैं। बाकी अगर कोई और जानकारी वज्रासन के विषय में हमारे पास होगी तो हम अगली वीडियो में आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। वज्रासन आपको जरूर करना है स्टेबिलिटी के लिए, माइंड को स्टेबल करने के लिए, क्योंकि योग का मतलब ही होता है ना भोगों से अलग रहना, और ये आसन योग का एक बहुत बड़ा अंग है, हमारे शरीर के अंदर स्थिरता प्रदान करता है। फिर भी अगर आपके मन के अंदर वज्रासन के विषय में कोई संशय रह जाता है, कोई जानकारी आपको और चाहिए तो आप कमेंट करके हमको सूचित कर सकते हैं। हम अपनी तरफ से आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करेंगे। ये वाली वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, पसंद आई है तो कृपया करके जरूर लाइक करना। योग से जुड़ना चाहते हो तो ये वाली वीडियो जाकर के जरूर देखना, हमने बहुत मेहनत से शूट की है। अब आपसे दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक के लिए ओम शांति शांति शांति।